नमस्कार सभी दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education चैनल पर और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर है, आप देख सकते हैं 2022 से 23 और विषय है आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत भाग टू और कक्षा बारहवीं आप देख सकते हैं पूर्णांक आपके सामने सत्तर नंबर का है। और ये जो पेपर आप देख सकते हैं विषय आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत, ये अपने भाई प्रवीण जी ने भेजा है सिरोही जिले से, ठीक है। सिरोही जिले का अर्धवार्षिक पेपर है दोस्तों। और कई दोस्त ऐसे कमेंट करते हैं कि भैया ये जो पेपर है, है जैसा का जैसा हमारे भी ज़िले में आएगा, है जैसे का जैसा नहीं आएगा दोस्तों। इनमें से जो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आपके पेपर में ज़रूर मिलेंगे, ये मेरा पूरा दावा है, ठीक है। तो ये सिरोही जिले का अर्धवार्षिक पेपर है दोस्तों, इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। देखो दोस्तों, राजस्थान के तैंतीस जिलों के पेपर अगर आपने कवर कर लिए तो बिल्कुल दोस्तों आप जब बोर्ड परीक्षा होगी तो पूरे सौ में से सौ आप स्कोर करोगे, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों अब से स्टार्ट कर दीजिएगा जिन्होंने तैयारी नहीं की है। अगर आपको बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है दोस्तों, अगर तैंतीस जिलों के पेपर आपने कवर कर लिए तो बुक पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। जो तैंतीस जिलों के पेपर है इनमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जिले जिले के आधार हर जिले में अलग अलग हुए हैं, ठीक है। तो उनको अच्छे से आपको कवर करना है। तो ये भाई ने प्रवीण जी का बहुत बहुत धन्यवाद, इन्होंने साफ क्वालिटी में पेपर भेजा है। आप देख सकते हैं हिंदी अपने आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत ये है, ठीक है। तो इसमें जो प्रश्न पूछे गए, किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए वो आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और अभी मैं देखो इसके उत्तर नहीं बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि उत्तर वाला वीडियो मैं अलग से लेके आऊँगा, ठीक है, कॉपी के अंदर, क्योंकि अब आपको पता है कि एग्जाम चल रहे हैं तो जल्दीबाजी में ये पेपर में लेकर आया हूँ। आपके सामने खंड ए है दोस्तों, और खंड ए के अंदर दोस्तों यहाँ पर पूछा है कि भारत ने प्रथम भूमिगत परमाणु परीक्षण कब किया, भारत ने अपना प्रथम भूमिगत परमाणु परीक्षण जो है वो कब किया था। और भारत में सूचना क्रांति का अग्रदूत जो है वो किन्हें कहा जाता है, सूचना का अधिकार से क्या अभिप्राय है और भूदान आंदोलन से क्या अभिप्राय है। देख सकते हैं दोस्तों, तीन बीघा गलियारा किन दे, दो देशों को बीच में चर्चा है, चर्चा में रहा है, गुजराल सिद्धांत क्या है, ये सभी मोस्ट क्वेश्चन है। अगर इनको अच्छे से याद कर लेते हैं दोस्तों तो बिल्कुल दोस्तों आपके भी यानी कि पेपर में ये पूछे जाएंगे। जिनका एग्जाम नहीं हुआ है, अभी अर्धवार्षिक चल रहे हैं, कई प्री बोर्ड भी चल रहे हैं, तो ये पेपर को अच्छे से नोट कर लीजिएगा दोस्तों। आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अच्छे से करना है याद, ठीक है। वस्तु एवं सेवा कर क्या है, मनरेगा शुभारंभ कब हुआ, ठीक है, और श्वेत क्रांति से क्या तात्पर्य, ये सभी मोस्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं। और ये आपके सामने दोस्तों स्टार्ट होता है खंड खे, और खंड खे में जो प्रश्न पूछे गए वो पूछेगी कि अनौपचारिक शिक्षा से क्या अभिप्राय है, अनौपचारिक शिक्षा से क्या अभिप्राय है, और पी एल चार सौ अस्सी के बारे में आप क्या जानते हैं, ठीक है। प्रथम अपील क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो सभी मोस्ट क्वेश्चन है, दो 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 नंबर वाले ये प्रमुख क्वेश्चन आपके सामने खंड के के अंदर प्रमुख नजर आ रहे हैं, खंड के के अंदर। और खंड जो खंड के हैं दोस्तों, इसमें जो एक एक नंबर वाले क्वेश्चन है, जो कि कितने क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से याद करने हैं दोस्तों, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनको अच्छे से याद करने हैं। चलो देखते हैं अगला चौदहवां क्वेश्चन। आगे देख सकते हैं चौदहवां क्वेश्चन दे रखा है कि सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम यानी डी पी ए पी, इस पर टिप्पणी लिखिएगा। तो इस पर टिप्पणी लिखना ये भी मोस्ट क्वेश्चन है दोस्तों। इसके अलावा पाक अधिकृत कश्मीर, ठीक है, पी ओ के से क्या अभिप्राय है, और भारत की विदेशी नीति की प्रमुख विशेषता लिखिएगा, भारत की विदेशी नीति की क्या प्रमुख विशेषता है जो कि खंड ग है। और यहाँ पर चार चार नंबर वाले क्वेश्चन जो है वो स्टार्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और भारत में प्रथम, भारत में भूमि सुधारों के उद्देश्यों की विवेचना कीजिएगा, ये भी मोस्ट है। विद्यालय प्रबंध समिति पर टिप्पणी कीजिए या कावेरी नदी जल विवाद पर टिप्पणी कीजिए, ये भी मोस्ट है। प्रिवी पर्स क्या था, इसकी समाप्ति कैसे हुई, देखो दोस्तों मोस्ट क्वेश्चन है, प्रिवी पर्स क्या है, इसकी समाप्ति कैसे हुई। और बांग्लादेश के निर्माण में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका रही, इस कथन की व्याख्या कीजिए, ये क्वेश्चन आपके साढ़े सात नंबर का है, खंड गे है। इसके अथवा वाला भी कर सकते हैं आप, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के प्रमुख प्रावधानों का सार लिखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोनों में से एक कर सकते हैं, जो ऊपर वाला अच्छा लगे तो ऊपर वाला कर सकते हैं, बाकी अथवा में दे रखा है इसे भी आप कर सकते हैं। और ये बाईसवां क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम दो हज़ार पाँच पर लेख कीजिएगा। इसके अथवा में दे रखा है कि भारत में निर्धनता को दूर करने के, करने के सरकारी प्रयासों का वर्णन कीजिए, दोनों में से कोई एक करना है। भारत पाक के बीच सन उन्नीस सौ पैंसठ और सन उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्धों का वर्णन कीजिएगा। आपको पता है भारत, भारत और पाकिस्तान के बीच चार युद्ध हुए थे, ठीक है। और इन युद्धों का वर्णन करना है कि उन्नीस सौ पैंसठ और सन उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्धों का वर्णन करना है, ठीक है, इनके बारे में। और देख सकते हैं बांग्ला उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश संकट आपको पता होगा। इसके अथवा में दे रखा श्वेत क्रांति आज़ादी के बाद भारत की प्रमुख उपलब्धियों में से एक है, कैसे स्पष्ट कीजिएगा, तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आप देख सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर जो चौबीसवां क्वेश्चन पूछा है वो पूछा है कि आरटी अधिनियम दो हज़ार नौ के अंतर्गत विद्यालय शिक्षकों के उत्तरदायित्वों का विवेचन कीजिएगा। या फिर इसके अथवा में दे रखा है कि भारत पाकिस्तान और भारत चीन के बीच वर्तमान में विवादों के मुद्दे कौन कौन से हैं, विस्तार से बताइएगा, ठीक है। तो बिल्कुल आप लिख सकते हैं अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो। देखो साढ़े सात सात नंबर वाले क्वेश्चन है दोस्तों, कम नहीं है, साढ़े सात नंबर वाले क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। और ये अपना देखो आज़ादी के बाद का स्वर्णिम भारत जो कि दोस्तों ये अपने विषय है और इसमें चौबीस क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये सिरोही जिले का पेपर है, तो जिनका एग्जाम नहीं हुआ है आज़ादी के बाद के स्वर्णिम भारत का, तो इस पेपर को आप अच्छे से याद करेंगे, ठीक है। मोस्ट पेपर है दोस्तों, और दोस्तों आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो I hope कि मेरे हिसाब से आपको वीडियो जो है वो अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। तो जय हिंद।